पहन के लाल लंगोटा, हाथ में है जिनके सोटा, दुश्मन का सदा ही करते हैं नाश, भक्तों को कभी नहीं करते हैं निराश। बोलो पवन पुत्र हनुमान की जय। आग के गोले को यानी कि सूर्य देव को फल समझकर मुंह में रखने वाले, बड़े बड़े पर्वतों को फूलों की तरह उठा लेने वाले, सैकड़ों कोस के समुद्र को एक पल में लांग जाने वाले और भगवान श्री राम का काज संवारने वाले हमारे संकट मोचन भगवान हनुमान जी का जन्म मनाया जाता है चैत्र माह की पूर्णिमा तिथि को। रामनवमी जिस दिन मनाई जाती है, ठीक उसके छः दिन बाद ही हनुमान जी का जन्मदिन मनाया जाता है Hanuman jayanti के नाम से। सभी भक्त बहुत ही धूमधाम से बजरंगबली जी का जन्मोत्सव मनाते हैं और उनकी पूजा आराधना करते हैं। कहा जाता है कि इस दिन विधि विधान से जो भी भक्त हनुमान जी की पूजा करते हैं, हनुमान जी उनकी सभी विघ्न बाधाओं का अंत कर देते हैं। इसीलिए तो इनको संकट मोचन के नाम से जाना जाता है। साथ ही सभी को मनवांछित फल की भी प्राप्ति करते हैं। हिंदू पंचांग के अनुसार चैत्र मास की जो पूर्णिमा होती है वो 5 अप्रैल की सुबह नौ बज के उन्नीस मिनट से जो है प्रारंभ हो रही है और इसका जो समापन होगा 6 अप्रैल की सुबह दस बज के चार मिनट पर होगा। पर उदया तिथि जो है वो 6 अप्रैल को मिलेगी, क्योंकि सुबह सूर्योदय का जो समय होगा वो 6 अप्रैल को ही मिलेगा। तो उदया तिथि के अनुसार जो Hanuman jayanti मनाई जा रही है वो 6 अप्रैल को मनाई जाएगी। जो भी भक्त हनुमान जी को प्रसन्न करना चाहते हैं, उनको खुश करना चाहते हैं इस दिन, तो ध्यान रहे कि हनुमान जी की पूजा करने से पहले आपको भगवान श्री राम की पूजा और आरती अवश्य करनी चाहिए, क्योंकि इनकी अगर पूजा, भगवान श्री राम की पूजा अगर आप नहीं करते हैं तो हनुमान जी की पूजा भी अधूरी मानी जाती है। तो सभी भक्त 6 अप्रैल को सुबह उदया तिथि में उठें, स्नान करें और साफ कपड़ों को धारण करें। आपके पास हनुमान जी की मूर्ति है या उनकी फ़ोटो है, उसको आप पीले रंग का नीचे वस्त्र बिछा लें, कपड़ा बिछा लें, उसके ऊपर उनको स्थापित करें। साथ ही साथ उनके सामने एक घी का दिया भी अवश्य जलाएं। अब आप उनके ऊपर गंगा जल छिड़क कर उनका जो है अभिषेक करें और उनका चोला चढ़ाएं। चोला जो चढ़ता है सिंदूर का नहीं चढ़ता है, जो वंदन होता है हनुमान जी के ऊपर वंदन का चोला चढ़ाया जाता है। तो पूर्णिमा के दिन अगर आप इनको चोला चढ़ाते हैं तो बहुत ही शुभ माना जाता है। तो अवश्य ही आप वंदन का इनके ऊपर चोला चढ़ाएं। उसके बाद लाल या पीले रंग का कपड़ा उनको जो है अर्पित करें, पहनाएं। फिर उनको फूल धूप जो है अर्पित करें और उसके बाद जो है आपको उनका भोग लगाना होता है। हनुमान जी को खुश करने के लिए उन्हें लड्डुओं का भोग लगाना चाहिए और साथ ही साथ पूर्णिमा का जो है व्रत भी करना चाहिए। पर मान्यताओं के अनुसार कहा यह जाता है कि जो पूर्णिमा के दिन हनुमान महोत्सव मनाया जाता है, जन्मोत्सव मनाया जाता है, उसमें आप जो आटा और गुड़ के जो गुलगुले बनाए जाते हैं या आटा या चीनी के भी बनाए जाते हैं, गुलगुले बनाए जाते हैं गोल गोल जो होते हैं या मीठे जो पुए बनाए जाते हैं, वो पाँच, सात, ग्यारह इस तरह से जो विषम संख्या होती है उसमें बना के ले जाके मंदिर में अवश्य चढ़ाएं। इससे बहुत ही शुभ परिणाम मिलता है और हनुमान जी आपसे, आपकी पूजा से बहुत ही जल्दी प्रसन्न होते हैं। मान्यताओं के अनुसार जो मीठे पुए होते हैं या गुलगुले होते हैं वो इस दिन सभी भक्तों को अवश्य ही चढ़ाना चाहिए। उसके बाद आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, उनकी आरती करनी चाहिए और अगर हो सके तो जो बजरंग बाण होता है उसका जो है पाठ ज़रूर करना चाहिए, सुंदरकांड का पाठ करना चाहिए और रामायण का भी पाठ अगर आप कर सके तो बहुत ही ज़्यादा शुभ होता है। साथ ही साथ अगर आप ये चीज़ें नहीं कर पा रहे हैं, आपके पास समय नहीं है, तो 108 बार आप इस मंत्र का भी जाप कर सकते हैं जो कि बहुत ही आसान है। ओम हनुमंते नमः, ओम हनुमंते नमः, इस तरह से आप 108 बार जाप कर सकते हैं। साथ ही साथ आप दूसरे एक और मंत्र का भी जाप कर सकते हैं, ओम एम भ्रीम हनुमंते श्री राम दूताय नमः, ओम एम भ्रीम हनुमंते श्री राम दूताय नमः। इस तरह से 108 बार जब आप जाप करेंगे तो आपकी जो भी मनोकामना होगी वो भी बहुत ही जल्दी पूर्ण हो जाएगी। हनुमान जी लिपट जाते हैं राम जी के चरणों में। भक्तों को जब कष्ट होता है तब हम आते हैं आपकी शरण में। सीने में हमेशा राम जी को छुपा के रखा है, हमने तो अपना पूरा जीवन आपकी सेवा में लगा रखा है। हे पवन पुत्र हनुमान, हे महावीर, हे महाविक्रम बजरंगी, हमारे सभी संकटों को दूर करो और हमारी इस पूजा आराधना को पूरे भक्ति भाव से स्वीकार करो। दी हुई जानकारी अच्छी लगी है तो लाइक करने के साथ साथ जय श्री राम कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखेगा। साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब करने के बाद नोटिफिकेशन बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लेना है, जिससे कि जो भी नई वीडियो आएगी समय से उसकी जानकारी आप तक पहुंच सकेगी। आप सभी को Hanuman Jayanti, हनुमान जन्मोत्सव की बहुत बहुत शुभकामनाएं।